Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो बिल्कुल अलग तरीके की रेसिपी है, तो मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और आप इसे देखते ही बनाएंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने दो पैकेट मोटी sevaiyan ले ली हैं। ये छोटे-छोटे वाली मोटी sevaiyan जो आती हैं वही लेना है, ज़्यादा बारीक sevaiyan नहीं लेनी है। अब हम एक चम्मच देसी घी डालेंगे और इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। सेवई तो आप बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन ये सेवई नहीं है। सेवई देख करके आपको लगेगा कि ये सेवई की रेसिपी है, लेकिन सेवई की रेसिपी नहीं है फ्रेंड्स। आप ये कुछ अलग तरीके की रेसिपी है। तो मैं यहाँ पे चार ब्रेड ली हूँ और ब्रेड को अच्छी तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लूँगी। अगर आप चाहें तो इसके साइड का हिस्सा निकाल सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से इसे बनाने वाली हूँ। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो आप ब्रेड की मात्रा बढ़ा लीजिए। अब इसको हम छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे। आज की जो रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स वो बहुत ही टे-, टेस्टी है। तो इसमें हम डाल देंगे, इसको मिठास के लिए इसमें हम दो चम्मच के करीब चीनी डाल देंगे, चीनी का पाउडर। और इसमें हम डालेंगे थोड़ा-थोड़ा दूध और दूध को डालते हुए हम इसका अच्छा डो तैयार कर लेंगे। ध्यान रखना है कि हमें दूध ज़्यादा नहीं डालना है एक ही बार में, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। थोड़ा-थोड़ा दूध हम इसमें डालेंगे और इसको मसल लेंगे अच्छी तरह से। इसको जैसे रोटी का आटा हम गूंथते हैं उसी तरह का आटा की तरह हमें इसे बनाना है। और इसकी बाइंडिंग के लिए हम इसमें दो चम्मच कॉर्नफ्लोर डालिए या मैदा डालिए। तो मैं यहाँ पे मैदा डाल रही हूँ और थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए इसका अच्छा डो हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना है कि ये ज़्यादा गीला ना हो, नहीं तो ये सही से बन नहीं पाएगा। तो थोड़ा-थोड़ा दूध डालिए और इसका अच्छा डो तैयार कर लीजिए। बहुत ही आसान है बनाना, बस आप ध्यान से देखिए और बहुत जल्दी बन जाएगा फ्रेंड्स। जब भी आपके घर में कोई मेहमान आए तो कुछ अलग तरीके की रेसिपी बनाइए जो आपकी सब लोग बहुत तारीफ़ करेंगे। तो आप इस रेसिपी को बनाइए और सर्व करिए, फिर देखिएगा कितनी तारीफ़ें होंगी आपकी। ये बहुत ही अच्छी और एकदम यूनिक रेसिपी है। तो देखिए एकदम अच्छी तरह से हमारा आटे की तरह डो तैयार हो गया है। अब हम हाथ में लगाएंगे थोड़ा सा घी और इसका हम छोटे-छोटे बॉल बना लेंगे। तो इसको हम छोटे-छोटे लोइयों में डिवाइड कर लेंगे और छोटे-छोटे बॉल्स इसका हम बना लेंगे। ज़्यादा बड़ा बॉल्स नहीं बनाना है, नहीं तो अंदर से ये टाइट हो रहेगा। तो छोटे-छोटे बॉल्स हम इसी तरह से बना लेंगे एक ही शेप में और इसका गोल-गोल हम दोनों हाथों की हेल्प से इसका तैयार कर लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हमें बनाना है।
फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी वीडियो की नई नई नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। तो देखिए, इसी तरह से हम सारे बॉल्स बना लेंगे। तो हमारे सारे बॉल्स बन करके रेडी हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे तेल गरम कर ली हूँ। तो देखिए, तेल हमारा अच्छी तरह से गरम हो गया है। ज़्यादा तेज़ गरम तेल नहीं चाहिए, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो इसे स्लो गैस पे हम इसी तरह का, देखिए गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है, ऐसे ही हमें फ्राई कर लेना है। अब हम सारे बॉल्स को निकाल लेंगे और साइड में हम दूध उबलने के लिए रख दिए थे, तो दूध भी हमारा बॉयल हो रहा है। अब हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी जितना मीठा पसंद हो, मैं यहाँ पे एक कटोरी चीनी डाल रही हूँ एक लीटर दूध में। फिर अब हम इसमें डालेंगे इलायची, दो हरी इलायची डालूंगी फ्लेवर के लिए। अगर आपके पास केसर है तो आप डालिए, अगर केसर नहीं है तो कलर के लिए इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डालिए। अगर वो भी नहीं है तो थोड़ा सा आप हल्दी पाउडर डाल सकते हैं। ज़्यादा येलो नहीं रखना है, इसी कलर का रखना है। एकदम लगेगा कि कस्टर्ड मिल्क है। अब हम इसमें जो sevaiyan फ्राई किए थे उसे डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से बॉयल होने देंगे। धीरे धीरे इसको पकने देंगे। तो देखिए sevaiyan अच्छी तरह से पक चुकी हैं और जो हम बॉल्स बना करके रखे थे वो भी इसमें हम डाल देंगे। तो देखिए है ना अलग तरीके की रेसिपी। अब हम इसको अच्छी तरह से पकने देंगे ताकि ये बॉल्स भी हमारे अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएं। देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और खाने में तो इसका जवाब ही नहीं है। एक बार आप इसे बना करके ट्राई करिएगा, देखिएगा आपको खूब पसंद आएगा ये। सेवई के बीच में ये जब गुलाब जामुन की तरह ये बॉल्स डालेंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। और इसमें हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे बादाम और काजू बारीक काट लिया था, उसे डाल दूँगी। तो देखिए हमारा एकदम स्पेशल नवाबी सेवई डिजर्ट बन करके तैयार हो गया है। आप इसे चाहें तो गर्मा गर्म भी सर्व कर सकते हैं या इसे फ्रीज में रख करके एकदम ठंडा ठंडा इसे सर्व करिए। फिर देखिए सब लोग आपकी कितनी तारीफ़ें करेंगे। अगर आप चाहें तो अपने पसंद से जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो उससे इसको डेकोरेट कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे कुछ पिस्ता, काजू और बादाम को बारीक काट लिया है, उसे इसके ऊपर लगा दूंगी, जिसे देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और देखिए इसका लुक कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में भी। तो आप इसे ठंडा ठंडा सर्व करिए और गर्मी का एंजॉय करिए। फ्रेंड्स, अगर कोई भी आपके घर में मेहमान आ जाए तो एक बार आप इसे बना करके ज़रूर खिलाइए, फिर देखिए। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.